Hey guys, good morning, welcome to the another day. सबसे पहले जय माता दी। तो टाइम हो गया है सुबह के पौने पाँच और मैंने अपने लिए चाय बना ली है और मुझे लगी थी भूख तो मैंने साथ में ले लिए हैं बिस्किट। अब करते हैं अपनी पढ़ाई शुरू। तो आज का जो टारगेट है सुबह का वो है थर्मोडाइनमिक्स की क्लास को कंप्लीट करना, जो कि एक क्लास मैं सुबह करती हूँ, मैंने आपको बोला था, अभी रूटीन में मैं इसे लेकर आई हूँ। तो थर्मोडाइनमिक्स की जो क्लास है वो फ़िज़िक्स की चली हुई है। तो फिज़िक्स की क्लास में थर्मोडाइनमिक्स में कल जो है ओपन सिस्टम, क्लोज सिस्टम यहाँ तक हुआ था। आज जो है सर ने कार्नोट इंजन से जो कार्नोट थ्योरम है हमारे पास क्लास इलेवेंथ की बुक के अंदर, उससे पहले का जो है टॉपिक वो करवाया है। यानी कि बेसिक आपको आइडिया मिलेगा सोर्स का, सिंक का, क्योंकि बहुत ज़्यादा बेसिक क्वेश्चन आते हैं, मैंने आपको बताया था। तो वो सब है। और बाकी जो है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या है, सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या है, क्लोशियस स्टेटमेंट क्या है, केल्विन प्लैंक की स्टेटमेंट क्या है, ये आपको एक बार आइडिया इनका ज़रूर लेना है। इससे ज़्यादा आपको थर्मोडायनेमिक्स में कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और एक चीज़ मैंने आपको कल भी क्लियर की थी कि there is a lot of difference between chemistry and physics. तो यहाँ पर आपके पास क्या है कि थर्मोडायनेमिक्स जो है दोनों में बहुत ही अलग है, क्वेश्चन सोल्व होंगे वो अलग तरह से होंगे, क्योंकि एक केमिकल प्रॉपर्टी पे काम करता है, एक फिजिकल प्रॉपर्टी पे। फिजिक्स पी फॉर फिजिकल, तो ये फिजिकल प्रॉपर्टीज़ पे यानी कि सराउंडिंग के अकॉर्डिंग काम करता है, और जो आपके पास केमिस्ट्री है वो केमिकल प्रॉपर्टीज़ पे यानी कि सिस्टम के अकॉर्डिंग काम करता है। तो जिससे आपके पास थर्मोडायनेमिक्स में डिफरेंस आ जाता है। तो बहुत ज़्यादा देख के और बहुत तरीके से करना, आप जहाँ से भी पढ़ो। सो, यहाँ मेरी थर्मोडायनेमिक्स की क्लास हो गई है कंप्लीट, और क्योंकि क्लास जो होती है वो डेढ़ घंटे की होती है तो उसमें मुझे टाइम लग गया है डेढ़ घंटे से थोड़ा सा ज़्यादा। तो आप देख सकते हो क्योंकि नोट्स भी बनाते हैं तो टाइम हो गया साढ़े छः के अप्रोक्स। अभी जो है रिवीजन स्टार्ट कर देते हैं जनरल सेक्शन की। तो जनरल सेक्शन में आज हम टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं H C F and L C M. इसके लिए जो है मुझे चाहिए दो क्लासेस, दो क्लासेस में मैं कंप्लीट रिवाइज़ कर दूंगी, यानी कि कल के दिन में और आज के दिन में। तो इसके लिए मैं आपको पॉइंटर बता देती हूँ जो कि टिप्स हैं, जो मैंने आपको बोला है कि मैं हर दिन आपके साथ डिस्कस करूँगी। तो बहुत ही बेसिक टिप है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है। आज तक आपने L C M H C F का एक बेसिक फार्मूला टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, टेंथ से पहले भी पढ़ लेते हो आजकल आप, कि जो आपके पास एल सी एम और एच सी एफ का प्रोडक्ट होता है वो दो नंबर्स के इक्वल होता है। बट इसके अलावा क्वेश्चंस को घुमाते हैं वो रेशो के बेसिस पे। तो रेशो से करना बहुत ही आसान हो जाएगा। मैं आपको तीन फॉर्मूले बताऊंगी, उन तीन फॉर्मूले से आप कितने क्वेश्चन सोल्व कर पाओगे आप देख लेना। आप मैक्सिमम क्वेश्चन जो है H C F L C M के वो सॉर्ट आउट कर लोगे, अपने सोल्व हो जाएंगे वो ईजिली। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं टिप नंबर वन।
आपके पास अगर दो रेशो हैं, रेशो को मैं मान लेती हूँ, एक रेशो ए गिवन है, एक रेशो बी गिवन है और आपसे पूछा गया है एलसीएम, तो आपके पास क्या होगा, उसमें एचसीएफ गिवन मिलेगा हमेशा। तो कैसे निकालोगे, फॉर्मूला मैं लिख देती हूँ, A multiply B multiply H C F is equals to L C M. So ये है आपके पास फर्स्ट फॉर्मूला, इससे आप काफ़ी क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। अब सेकंड फॉर्मूला हम डिस्कस कर लेते हैं, जो क्या है, आपके पास नंबर्स पूछे जाएं तो सेकंड फॉर्मूले में क्या करना है, रेशो गिवन हो, एचसीएफ गिवन हो और अलग से नंबर्स पूछे जाएं, तो क्या करो, फर्स्ट रेशो को मल्टीप्लाई कर दो एचसीएफ से, नंबर वन आ जाएगा, और सेकंड रेशो को मल्टीप्लाई कर दो एचसीएफ से, तो आपके पास सेकंड नंबर आ जाएगा। ये मैंने नोट डाउन कर दिया है। अब डिस्कस कर लेते हैं लास्ट आज का थर्ड फॉर्मूला, जो कि आपको बहुत पहले से पता है। Number one multiplied with number two is equals to LCM into HCF. ये आपके पास फॉर्मूला तब यूज़ होगा जब आपको एलसीएम एचसीएफ दोनों गिवन होंगे और आपको नंबर्स का प्रोडक्ट निकालना है। इन तीनों फॉर्मूलों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। फॉर्मूले आपको बहुत ईजी लग रहे होंगे, लेकिन बहुत ही ज़्यादा माइन्यूट माइनर डिफरेंस है इनके अंदर। तो आप इनसे क्वेश्चन सोल्व करना और मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में कि आपकी इनसे हेल्प हुई या नहीं हुई। मैंने इनसे काफ़ी क्वेश्चन सोल्व करके देखे जो कि बिल्कुल यूँ चुटकियों में हो गए और वैसे हम उनमें उलझ जाते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे ज़रूर बताना। फिर कल डिस्कस करेंगे हम थ्री रेशोज़ के लिए। थ्री के लिए थोड़ा सा डिफरेंस है, ये फॉर्मूले तीन रेशो के लिए वैलिड नहीं है, ये सिर्फ दो रेशो के लिए वैलिड है, वो आप देख सकते हो। सो, यहाँ पर जो है मेरी रिवीजन चल रही थी, क्योंकि क्वेश्चन है 85 के राउंड, तो आज मुझे 40 तक करने हैं, उसका मेरा टारगेट है। तो उनमें यही पॉइंटर्स बने हैं मेरे। तीन रेशो वाला जो है वो मैं आपके साथ कल डिस्कस करूंगी। तो अभी बना लेते हैं ब्रेकफास्ट और उसके बाद नहा के रेडी हो जाते हैं कॉलेज के लिए। तो ये देखो ब्रेकफास्ट में मैंने जो है मूसली अपने दूध के साथ ली है और दही मैंने जमा रखी थी और ये जो है साथ में स्प्राउट्स लिए हैं जो मैंने मंगवाए थे। तो आज के लिए बस यही है, ये लंच में लेके जाऊंगी और मैं हो जाती हूँ रेडी जल्दी से कॉलेज के लिए। और आज भाई कॉलेज में आ गया था तूफ़ान शाम के टाइम पे, जो कि मैंने क्लिप एज it is डाली है, वहाँ पे मैं वॉइस ओवर नहीं करूँगी क्योंकि मुझे वो साउंड बहुत अच्छी लग रही थी और मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी उसको। तो अभी जो है मैं कॉलेज के लिए जल्दी से निकल रही हूँ। और शाम को जो है आज किस किस के यहाँ पर बारिश और तूफ़ान आया ज़रूर बताना। पौने पाँच बजे के अराउंड जो है शाम को तूफ़ान आया था, तो उसकी क्लिप अब आपको आगे मिल जाएंगी क्योंकि कॉलेज में अपना काम होता है, वो आपको पता है पीएचडी का। तो ये देखो आगे का तूफ़ान का व्यू।
इस हालत को देखते हुए मैंने जल्दी से अपना बैग पैक किया कि मैं जल्दी निकल जाती हूँ। आज तो मैंने आज पाँच बजे ही अपना बैग पैक कर लिया था और लैब को कर दिया था बंद। बाहर आके देखा फिर से ऐसा ही देखो, बिल्कुल ये बैरिकेटिंग वगैरह सब कुछ गिर गया था और बिल्डिंग्स वगैरह भाई बुरा हाल था। तो मैं जैसे तैसे करके आई रूम तक, क्योंकि बारिश भी होने लगी थी थोड़ी थोड़ी, लेकिन मैं स्कूटी पे आती हूँ तो मैं पहुँच गई थी। और ये मैं आते टाइम थोड़ा भीग तो गई थी लेकिन ले आई थी। देखो ये मैं एक गुड्डे और ले आई थी, एक चॉकलेट खाने का मन था वो भी ले आई थी और दूध का पैकेट भी ले आई थी। और साथ में भैया आज नीचे प्रसाद मिल रहा था तो ये प्रसाद मैं लेके आई थी, जो कि मुझे चार साल में पहली बार मिला, अदरवाइज़ मुझे मिल ही नहीं पाता है क्योंकि ख़त्म हो जाता है यहाँ पे, थोड़ी थोड़ी देर के लिए करते हैं। तो आज मुझे मिल गया तो डिनर यहीं से करेंगे, अब डिनर नहीं बनाना पड़ेगा। तो मैंने ये जल्दी से अपना प्रसाद जो है वो खाया और उसके बाद मैंने अपनी केमिस्ट्री की क्लास ली। आज जो है फिज़िक्स की क्लास नहीं होती क्योंकि ट्यूसडे को फिज़िक्स की क्लास नहीं होगी, तो फिज़िक्स की क्लास नहीं थी और बायो वाले सर आएंगे कल, वो कहीं गए हुए थे शादी वगैरह में, तो आज भी छुट्टी पे थे वो, कल से होगी बायो वाली क्लास भी। तो कल से तीनों क्लास होंगी, सैटरडे को एक एक्स्ट्रा क्लास होगी, वो होगी फिज़िक्स की, वो ट्यूसडे को नहीं होगी इसलिए। तो केमिस्ट्री में भी थर्मोडाइनमिक्स चला हुआ है और केमिस्ट्री में मैम ने जो है एंथैल्पी वगैरह तक पहुंची आज, एंथैल्पी, स्पेसिफिक हीट वगैरह सब कुछ मैम इसी में कवर करा देती हैं। तो ये था आज का व्लॉग जिसमें मैंने आपको सारा बताया है और जो टिप्स मैंने आपके साथ प्रॉमिस किया था कि डेली डिस्कस करूँगी, उससे मुझे भी काफ़ी बेनिफिट हो रहा है और I hope कि आपको भी बेनिफिट हो रहा होगा उससे। फिर भी कोई क्वेरी डाउट रह जाता है, जैसे आज भी एक का मेल आया था तो मैं हमेशा मेल भी ज़रूर देखती हूँ क्योंकि मेल का तो काम हमारा सबसे ज़्यादा रहता है, मेल पे तो हम बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं क्योंकि हमारा पीएचडी का काम ही मेल से रिलेटेड रहता है। तो हम मेल पे बहुत एक्टिव रहते हैं, कमेंट सेक्शन पे भी मैं हर जगह पे बहुत ध्यान रखती हूँ कि कोई भी ऐसा मैसेज ना जाए कि जो इम्पोर्टेंट है और उसका रिप्लाई ना हो। तो मैं मोस्ट प्रोबेबली I think हर एक मैसेज का रिप्लाई कर ही देती हूँ। बाकी फिर भी कोई डाउट हो, क्वेरी हो, जो भी आप मुझसे किसी भी टाइम पूछ सकते हो। आज के लिए इतना ही, कल फिर से मिलते हैं नए व्लॉग के साथ। आज थोड़ा लेट इसलिए हो गया क्योंकि आज आके थोड़ा मैं रेस्ट करने लगी थी, धूल मिट्टी चली गई थी आंखों में, इसलिए थोड़ा लेट क्लासेस हो रही हैं। तो आज बज गया है एक, अब सोएंगे और सुबह भी उठेंगे, अपना जो भी अपना रूटीन है रूटीन को नहीं तोड़ेंगे, ठीक है। Bye bye, good night, all the best for your preparation, thank you for watching.